नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सीएनबीसी आवाज पर। आज गुरुवार का दिन यानी कि वीकली एक्सपायरी का सत्र और भारतीय बाजारों में आतिशबाजी देखने को मिल रही है। इनफैक्ट हमने अटेम्प्ट किया था 19600 की तरफ जाने का, 19584 का हाई छूने के बाद 19505 के आसपास इस समय ट्रेड बनता दिखाई दिया है। तो आज डे लो भी आप देखिएगा 19500 का ही है। जोश है, करीब 70 अंकों की बढ़त बनी हुई है। निफ्टी बैंक का हाल देखिएगा, निफ्टी बैंक में करीब करीब 300 अंकों का इजाफा, चवालीस नौ सौ उनचास का हाई छूकर इस समय चवालीस सात सौ उनचास के आसपास ये ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। यह है आपके लिए ताजा तस्वीर। अब आपको दिखाते हैं mid cap index. Mid cap index जो लगातार ऊंचाइयाँ छू रहा है, वहाँ पर आज करीब करीब 300 अंकों तक की बढ़त देखने को मिली है। तो मोमेंटम इधर कायम है, इसीलिए एडवांस डिक्लाइन रेशियो बेहद पॉजिटिव आज के दिन टू टू वन का माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियरली बैंक्स ने लीडरशिप ली है, जो कल से ही हम नोटिस कर रहे थे। आज इंडसइंड बैंक, एक्सिस, आईसीआईसीआई बैंक में ज्यादा खरीदारी और कोटक महिंद्रा बैंक में भी तेजी की पोजीशंस बनती हुई। तो ये कुछ एलिमेंट्स है आज की इस तेजी के पीछे। आ, हमारे जानकार ऐसे में क्या रणनीति अपनाएँगे और उनके रिटर्न्स क्या बने हैं कल और आज के बीच, वो आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। लीडरशिप पोजीशन में समित कायम है 4.4% के रिटर्न्स के साथ, 3.3% के रिटर्न्स है पंकज रांदड़ के, रूपक डे 0.55% के रिटर्न्स पर। रूपक, आपकी अप्रोच क्या रहेगी?
जी आ, मेरा अप्रोच रहेगा क्योंकि आज निफ्टी ने एक ब्रेकआउट दिया, निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ने एक ब्रेकआउट दिया जो ट्रेंड्स था, तो आ, मेरे ख्याल से मार्केट में पॉजिटिविटी रहना चाहिए। और आ, मेरा आज का जो सेक्टर स्पेसिफिक कुछ नहीं रहेगा, स्टॉक स्पेसिफिक रहेगा, मोस्टली लॉन्ग साइड में रहेगा।
ओके, सम रूपक के पोर्टफोलियो में जी आई सी आर ई और बी एल के ट्रेड को होल्ड कर रहे हैं। आज सुबह में इन्होंने हुडको में प्रॉफिट बांध लिया। आ, नया ट्रेड क्या रहेगा फिर आपका रूपक?
ट्रेड रहेगा आईवुल हाउसिंग फाइनेंस। स्टॉक ने डेली चार्ट में जो कंसोलिडेशन दिखा रहा था उसका ब्रेकआउट हुआ आज और इम्पोर्टेंट मूविंग एवरेज के आसपास से ये सपोर्ट लिया, तो मेरे हिसाब से जो रिसेंट हाई है उसको क्रॉस करना चाहिए। शॉर्ट टर्म में ऊपर में 185 तक जा सकता है, नीचे एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा 154 में।
54 का आप कह रहे हैं स्टॉप लॉस लगाकर इंडिया बुल हाउसिंग में दरअसल आप तेजी की पोजीशन ले, 185 तक जा सकता है काउंटर। मेरे ख्याल में अभी भी बैन वायदे बाजार के बैन लिस्ट में शामिल है, आ, उसका एग्जिट वहां पर नहीं हुआ है, तो ये जो भी आप ट्रेड लेंगे तो डिलीवरी के लिहाज से लिया जाएगा। 185 टारगेट है और स्टॉप लॉस 154 के आसपास आप लगाकर चलेंगे। आ, आ, इस बीच फटाफट से मैं रिकैप करती हूँ हमारे जानकारों ने जो ट्रेड्स दिए हैं। आ, ये पंकज का पोर्टफोलियो आपके सामने, दीपक नाइट्रेट इन्होंने दरअसल ऐड किया है, 2180 का टारगेट और स्टॉप लॉस 1970 का, एक जगह खाली रखी है, दोपहर में एक नया ट्रेड आएगा। दीपक नाइट्रेट इनके जोड़ने के बाद थोड़ा सा साइडवेज है।
रूपक ने जीआईसी आरई कैरी किया, बीएल कैरी किया और नया ट्रेड आया इंडिया बुल हाउसिंग। 185 का टारगेट इंडिया बुल हाउसिंग में 154 स्टॉप लॉस। बीएल 155 के लिए तेजी की रखी है कायम, 128 स्टॉप लॉस और जीआईसी आरई का इनका जो टारगेट था वो 240 रहा है और स्टॉप लॉस यहाँ पर 208 का है। रिटर्न्स देखिए इस घंटे क्या बन रहे हैं। जीआईसी एक परसेंट का ड्रैग कर रहा है, बीएल में भी कुछ ड्रैग और इंडिया बुल हाउसिंग में भी ऊपरी लेवल से कुछ मुनाफा वसूली ही देखने को मिली है। समित ने केपीआईटी टेक को कैरी किया, अनुपम रसायन भी रखा है। केपीआईटी का टारगेट 1340 इंटैक्ट है, अनुपम रसायन 1070 का टारगेट इन्होंने इंटैक्ट रखा है और जेके पेपर नया ऐड किया है 418 का टारगेट और तीन सौ सड़सठ का स्टॉप लॉस। रिटर्न्स देखिए, अनुपम रसायन आज दो परसेंट जोड़ रहा है, लेकिन केपीआईटी में मुनाफा वसूली और जेके पेपर भी थोड़ा सा साइडवेज ही हो गया है। अब ओवरऑल रिटर्न्स की स्थिति क्या बन रही है वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। आ, कुल मिलाकर आ, जो समित का ट्रेड है वो क्या दो परसेंट पर आ गया है? ये थोड़ा सा मुझे आश्चर्य हो रहा है क्योंकि अनुपम रसायन बहुत बढ़िया ट्रेड जिनको कमा कर दे रहा है। केपीआईटी ने ड्रैग किया तो ऊपरी लेवल से प्रेशर बना। अब पंकज पांच परसेंट के रिटर्न्स पर है और रूपक का एक सवा एक परसेंट तक का रिटर्न बना है। ये आपके लिए ताज़ा तस्वीर खिलाड़ी नंबर वन की। कोई भी बदलाव हमारे जानकार करेंगे उसकी जानकारी आएगी आ, एक बजे के कार्यक्रम में मिड कैप मंत्र में और सोशल मीडिया हैंडल्स पर हमें उसे शेयर भी करेंगे। चलिए इस बीच बात करते हैं टीवीएस की स्टॉक लेकर।